शिरी शिवाय नमस्तु भेम आज हम सोमवार वर्थकता का रस्पान करेंगी एक बहुत धनवान सहुकार था जिसके घर धन आदी किसी परकार की कोई कमी नहीं थी प्रन्तु उसको एक दुख था कि उसकी कोई भी पुत्र नहीं था वह इसी चिंता में दिन रात रहता था वह बुत्र की कामना के लिए परती सोमवार को सिवजी का वर्थ और पूजन किया करता था तथा साय काल को सिव मंदिर में जाकर सिवजी के स्री विग्रे के सामने दीपक चलाया करता था उसके इस भक्ति भाव को देखकर एक समसरी पार्वती जी ने सिवजी माराज से कहा कि म पार्वती जी ने अत्यंत आगरे से कहा महराज जब यह आपका अनन्भक्त है और इसको अगर किसी प्रकार का दुख है तो आपको अवस्चे ही दूर करना चाहिए क्योंकि आप सदेव अपने भक्तों पर द्यालू होते हो और उनके दुखों को दूर करते हो यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो मनुश्य आपकी सेवा और वर्थ क्यों करेंगे पार्वती जी के ऐसा आगर देख कर सीव जी महराज कहने लगे कि है पार्वती इसके कोई पुत्र नहीं है किसी जिन्ता में यह अत्ती दुखी रहता है इसके भागय में पुत्र नहोने पर में पुत्र की प्राप्ति का वर्थ देता हूं प्रंथ्टू यह है पुत्र के वर बारा वरस तक जीवित रहेगा इसके पश्चात नहीं मुजुँ अती सुन्दर पुत्र की प्राप्ति हुई साहुकार के घर में बहुत खुश्या मनाई गई प्रंतु साहुकार ने उसकी केवल 12 वर्ष की आयू जान कोई अधिक प्रसंता प्रकट नहीं की ना ही किसी को भेद बताया जब वह बालक 12 वर्ष का हो गया तो उस बालक की माता न अपने साले को बुला कर उसको बहुत सा धन दे कर काहा तुम इस बालक को कासी जी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस स्तान पर भी जाओ यक करते ब्रामनों को भोजन करते जा रहे थे रास्ते में उनको एक सहर पड़ा उस सहर में राजा की कन्या का विवा थ वह एक हाख से काना था उसके पिता को इस बात की बड़ी चिंता थी कि कहीं वर को देखकर कन्या के माता पिता विवां में किसी परकार की अर्चन पैदा ना कर दे इस कारण जब उसने अती सुन्दर सेट के लड़के को देखा तो मन में विचार किया कि क्यों न दर्वाजे के समय इस लड़के से वर का काम चलाया जाए। ऐसा विचार कर वर के पिता ने उस लड़के के मामा से बात की तो वे राजी हो गए। फिर उस लड़के को वर के कपड़े पहना और घोड़ी पर चड़ा दर्वाजे पर ले यदि आप फेरो का और कन्यादान के काम को भी करा दे तो आपकी बड़ी किरपा होगी और मैं इसके बदले में आपको बहुत सारा दंदूंगा। लड़के के जाने के बाद उस राजकुमारी ने जब अपनी चूंदरी पर ऐसा लिखा पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से इनकार कर दिया। लड़के की आयू बारा वर्स की हो गई उस दिन उन्होंने यग रचा रखा था और लड़के ने अपने मामा से कहा कि मामा जी आज मेरी तब्यत कुछ ठीक नहीं है। मामा ने कहा अंदर जाकर सो जाओ लड़का अंदर जाकर सो गया और थोड़ी देर में ही उसके प्राण निकल गई। जब उसके मामा ने आकर देखा कि वह मुर्दा पड़ा है यह देखकर उसको बड़ा दुख हुआ। जब शीव पारवती ने पास चाकर देखा तो वहां एक लड़का मुर्दा पड़ा था। पारवती जी कहने लगी महराज यह तो उसी सेट का लड़का है जो आपके वरदान से हुआ था। शीव जी कहने लगे हे पारवती इसकी आयू इतनी ही थी सो यह भोग चुका। तब पारवती जी ने कहा महराज इस बालक को और आयू दो। नहीं तो इसके माता पिता तडब तडब कर मर जाएंगे। पारवती जी के बार बार आगरे करने पर सीव जी ने उसको जीवन वरदान दिया। और सीव जी महराज की किरपा से लड़का जीवित हो गया। सीव जी पारवती कैलास चले गए। तब वह लड़का और मामा उसी पर कार्यक करते तथा ब्रामनों को भोजन कराते अपने घर की ओर चल पड़े। रास्ते में उसी सहर में आए जहां उसका विवा हुआ था। वहाँ पर आकर उन्होंने यग प्रारम कर दिया। तो उस लड़के के ससूर ने उसको पहचान लिया। और अपने महल में ले जाकर उसकी बड़ी खातिर की। साथ ही बहुत दास्दास्यों सहित आदर पूरवक लड़की और जमाई को विदा किया। जब वह अपने सहर के निकट आये। तो मामा ने कहा कि मैं पहले तुम्हारे घर जाकर खबर कराता हूँ। जब उस लड़के का मामा घर पहुचा तो लड़के के माता पिता घर की छट पर बैठे थे। और यह प्रण कर रखा था कि यदि हमारा पूत्र सैक उसलोट आया तो हम राजी खुसी नीचे आ जाएंगे। नहीं तो छट से गिर कर अपने प्रान खो देंगे। इतने में उस लड़के के मामा ने आकर यह समाचार दिया कि आपका पूत्र आ गया है। पर उनको विश्वास नहीं हुआ। तब उसके मामा ने सपत पूर्वक कहा कि आपका पूत्र अपनी इस्तिरी के साथ बहुत सारा धन लेकर आया है। तो सेट ने आनंद के साथ उसका स्वागत किया और बड़ी परसंता के साथ रहने लगे। इसी परकार से जो कोई भी सोमवार के वर्थ को धारन करता है अत्वा कथा को पढ़ता है या सुनता है उसकी समस्त मनुकामनाएं जरूर पूर्ण होती हैं। बोलो सिवजी भगवान की जय।